दोस्तों, आप WhatsApp चला रहे हैं और WhatsApp चलाने के दौरान में आपका फ्रेंड्स आपको WhatsApp पे voice message सेंड करता है, यानी कि जो ऑडियो मैसेज होता है रिकॉर्ड करके वो सेंड करता है। लेकिन आप ऐसे दो चार लोगों के बीच में बैठे हुए हैं जहां पे आप उस मैसेज को, ऑडियो मैसेज को प्ले करके नहीं सुन पा रहे हैं। अगर आप प्ले करते हैं तो आपके अगल बगल वालों को पता चल जाएगा कि उस voice message में क्या बोला गया है। लेकिन आपको ये भी जानना है कि आखिर उस voice message में मेरे फ्रेंड ने मुझसे क्या कहा है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी को एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे कि आप किसी भी voice message को, WhatsApp में आए हुए किसी भी ऑडियो मैसेज को आप सिर्फ एक चुटकी में, एक क्लिक में आप उसे टेक्स्ट में कन्वर्ट करके आप उसे पढ़, सुनने के बजाय आप उसे पढ़ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उस voice message में क्या बोला गया है आप उसे सुनने के बजाय उसे टेक्स्ट में आप कन्वर्ट करके आप उसे पढ़ सकते हैं। तो बहुत ही कमाल की ट्रिक बताने वाला हूँ। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह की टिप्स एंड ट्रिक वाली वीडियोस आगे भी देखते रहने के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, नॉर्मली हम आप WhatsApp इस्तेमाल कर रहे होते हैं, उसी दौरान किसी का voice message आता है। एग्जाम्पल के लिए चलिए मैं अपने एक WhatsApp से अपने दूसरे WhatsApp में एक voice message सेंड करता हूँ, जिसके लिए मैं यहाँ पे माइक में टैप करता हूँ। हेलो मेरे दोस्त राहुल, अभी तुम क्या कर रहे हो? आज फ्री हो तो चलो हम कहीं घूमने के लिए चलते हैं, अब पार्टी करेंगे, खूब मज़े करेंगे। इस तरीके से हमने एक voice message अपने दूसरे WhatsApp में सेंड कर दिया है। मेरे दूसरे WhatsApp में वही voice message आ चुका है। मैं अपने दूसरे WhatsApp को ओपन करता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं। लेकिन ऐसी कंडीशन में हूँ जहाँ पे मैं ऐसे दो चार लोगों के बीच में बैठा हुआ जहाँ पे मैं इस voice message को प्ले करके इस तरीके से नहीं सुन पा रहा हूँ। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने आपको अपने फ़ोन के डायल पैड में जाना है। इस मोबाइल नंबर को आपको अपने फ़ोन के कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव कर लेना है, जो कि है प्लस फाइव फोर। जी हाँ दोस्तों, कंट्री कोड आपको प्लस फाइव फोर लगाना है, plus five four nine double one five three four nine five nine eight seven. इस कॉन्टैक्ट नंबर को अपने फ़ोन में सेव कर लीजिए। उसके बाद आप दोबारा अपने WhatsApp को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो voice message है यहाँ पर आपको प्राप्त हुआ है और आप इसे प्ले करके नहीं सुन पा रहे हैं, तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले आप इसे सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे फॉरवर्ड का जो ऑप्शन है आप यहाँ पे टैप करेंगे। टैप करने के बाद अभी जो मोबाइल नंबर आपने अपने फ़ोन के कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव किया है उसको यहाँ पे ढूंढ लेंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ट्रांसक्राइब मी यहाँ नाम से मैंने सेव किया है, तो यहाँ पे मैं इस पर टैप करूँगा। टैप करने के बाद उस voice message को आपको यहाँ पे इसे सेंड कर देना है। और सेंड करने के बाद दोस्तों कुछ ही सेकंड यहाँ पे आपको वेट करना है। कुछ सेकंड के अंदर में यहाँ पे इस तरीके से आपका जो voice message है वो यहाँ पे ट्रांसक्राइब किया जा रहा है। और देखिए आपके सामने ही रिजल्ट आ चुका है कि उस voice message में मुझे क्या बोला गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक्स्ट में आ गया है कि हेलो मेरे दोस्त राहुल, अभी तुम क्या कर रहे हो, आज फ्री हो तो चलो हम कहीं घूमने के लिए चलते हैं, पार्टी करेंगे, खूब मजे करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक voice message सेंड किया। ये जो ए आई सिस्टम है आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक voice message मैंने सेंड किया और सेंड करते ही कुछ ही सेकंड के भीतर उस पर जो भी ऑडियो थी, जो भी ऑडियो आवाज़ थी, उसे यहाँ पे इसने टेक्स्ट में कन्वर्ट कर दिया और बिना उसे प्ले किए, बिना उसे सुने मुझे पता चल गया कि उस ऑडियो में, उस voice message के अंदर में उसने मुझसे क्या कहा है। यहाँ पे आप टेक्स्ट में लिखा हुआ देख सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आपके WhatsApp में किसी का भी voice message आता है और आप ऐसे कंडीशन में जहाँ पे आप उसे प्ले करके नहीं सुन पा सुन पा रहे हैं। तो नॉर्मली इस तरीके से आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद फॉरवर्ड वाले सेक्शन पे जाइए और ट्रांसक्राइब मी नाम से आप सेव कर लीजिए और उन्हें यहाँ पे इस तरीके से WhatsApp पे सेंड कर दीजिए। सेंड करते ही कुछ ही सेकंड के बाद में आपको आपका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से ट्रांसक्राइब का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि ट्रांसक्राइब किया जा रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर से यहाँ पे टेक्स्ट में लिखा हुआ आ गया है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों WhatsApp में आया हुआ किसी का भी voice message को आप, ऑडियो मैसेज को आप यूँ चुटकियों में आप उसे कन्वर्ट कर सकते हैं टेक्स्ट में, और उसे सुनने के बजाय आप उसे पढ़ सकते हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपके फ्रेंड्स ने ऑडियो मैसेज में आपसे क्या बोला है। सो I hope आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी अगर आपके मन में किसी तरह का कोई भी सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमसे पूछ भी सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।